ही गाइस वल्कम बैक मैं यूटुब चैनल लवली गाइडन कैसे हैं आप आए हो बच्चे होंगे आज देखिए कितना खुबसूरत समंजर है यह बिल्ली इस बिल्ली ने दिया है दो बच्चे और दोनों बच्चे इसके देखिए यहाँ पे है दिखे होंगे आपको यह दे होती ज्यादा ढीट है डरती नहीं है और ऐसे ही सोई रहती है और यह कुछ मंजर मेरे गार्डन का तो आज मैं सोचने वाली हूं आज मैं ओली अंडर पर बोलने वाली हूं कि ओली अंडर की कैसे करें जब इसमें फ्लावर आने का टाइम हो जाता है तो एन गाइस यह बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है हाला कि जब इसको मेरे हैस्बेन लेकर आया कि मुझे गुंजा इस नहीं थी कि यह प्लांट लग जाएगा बहुत लग गया तो लग गया तो इतनी ज़्यादा फ्लावर इंग इतने प्यारे प्यारे इतने सैंसितिव फूल आ अगर आपको प्यारा लगे तो प्लीज यार बताया करो और कुछ दिखा देती हूं आपको अच्छे प्यारी प्यारी चीजें यह देखिए मेरे रोज प्लांट में तीन फूल खिल चुके हैं जिसे की हटाया नहीं मैंने अभी अटा देती हूं और यह देखिए कुछ बर और पांच आठ और यह है मेरा बिंका देसी बिंका जिसे की मैं इसे अगर इस पे मैं ग्राफ्टिंग करना चाहूं तो इस पे बहुत सारे अलग अलग रंगे फूल आ सकते हैं लेकिन इन दिनों में अभी ग्राफ्टिंग नहीं करूंगी जब बारिश स्टार्ट हो जाए यह भी आपके साथ सेयर करूंगी तो होफ करती हूं आपको पसंद आएगा तो फाइनली मेरे जो कनेर का प्लांट है इसमें जैसे केर मैंने की थी वह तरीका मैंने आपके साथ सेयर किया था और इसमें आने लगी है बर्ड तो देखिए बर्ड इसकी आपकुछ दिनों में खिल भी जाएंगी और यह पिंक और कुछ मैरून कलर में होगी यानि बाहर वाली जो पंखुडी का साइड है वो मैरून होगा और अंदर का पिंक तो सोची कितना हुपसूरत लगेगा और उपर से यह तीन-तीन ब्रांच में डिवाइड हो गया है अभी दिखाती हूं यह द प्रूट के पास अपको दिखाते हैं कि इतुत सरी प्रांच मीशली है ONE TWO 3 और एग यहां से फुटाओ हैban sta here मैं को हमें तो इस तरीके साब मुझे और और झाल से अब सरफ इंद ही लिए वे तो अगर इस तरीके आप में ब्रांच निकल ही रही है तो प्रून करने का कोई मतलम नहीं निकलेगा क्योंकि बहुत साला बुसी हो जाएगा मेरा प्लांट तो अभी मैं बताती हूं कि इसको केर कैसे करना है तो जैसा कि इसमें बर्ड आने लगी है तो इसकी गुडाई करके हम लोगों को चाहिए कि जब हमारे ओलियंडर प्लांट में कनेर के पौधे में बर्ड आ रही है तो यह अच्छे से फूल खिले और फूल काफी दिनों तक रुके रहे इसके लिए हमें इसमें खुर्पी के जरिये इसकी गुडाई करना चाहिए और उसके बाद इसमें गोबर की खाथ हमें दे दे केरत करें नहीं जाहिए तो फाइनली मैं अपने मित्ती की गुडाई कर ली है मैं कामिरा बंत कर दिया था कि वीडियो जबाभा बढ़ा ना बने क्योंकि हाला कि बांट की केर गुण है पर बलांट लगानाा भी कौशाल मोई पास इतनाarm लेकिन कुछ लोग पास इतना टा प्राई करती हूं तो मेरा ये काम रहता है कि मैं मिट्टी को हाथों से थोड़ाव सा नरम बना दो फोड के ताकि जो हम मैं फटलाईजर डालो इसमें बीजाए तो भाई फटलाईजर में क्या डालने वाले हूं यह भी वदादा हूं क्योंकि बहुत इंपोर्डेंट है मैं की खाट डालने वाली हूं डी कंपोज जो की जिसमें की बहुत सारे कच्वे भी हैं तो आप उसे गोबर और कच्वे दोनों की मिक्स खाट समझ सकते हैं तो यह बनाना बहुत ही ज्यादा असान है मैंने एक प्लांट में अपने गोबर और गुड से बनी हुई फटिलाइजर में अब ढूला करते हैं कर्मक्राश को के मिकल फटिलाइजर में नदा रहते हैं कि िसके क्च्वे अंदर गुज गया है मैं अभी दिखाते हूं आपको तो फाइनली मैंने निकाल दिया है और अभी मैं किच्वा दिखाती हूं आपको हाला कि मुझे बहुत ज़्यादा डल लगता है फिर भी आपको दिखाएंगे ताकि आपको भी कुछ आइडिया मिल जाए यार बिना आइडिया के तो कोई काम नहीं होता है ना यह देखिए य के है कर दो को दिखरें जिसकी खाद बनानी बहुत है ज़्यादा आ और यह दूसरा कुछा व्यकुलिया दोसरी अपुछा गिर गया और यहां कि व क्छिवा को दिखिए तो यह मित्टी को बहुत ही ज़दा उपजाओ बना देते हैं और एक बार आप किसी पॉट में अपने कच्छुई की खाद बना लिए और गयनिक चीजे इस्तमाल कर रहे हैं तो यह कच्छुई हमेशा आपके मित्टी में बने रहेंगे देखिए किस तरीके से तो बस आपको इस तरीके से मुझे तो बहुत डल लगता है इसने उंगलियों से छूने में तो कुछ इस तरीके से इस पतली से स्टिक के मदद से मैं इसको पूरी तरीके से फैला दूँगी और यह दिरे दिरे अंदर चले जाएंगे इसके लिए मैं इस पर पानी डाल दूँगी तो यह तो भी बहुत ही चल जाएगा तो देखिव आपने लिया कि किस तरह किसे मैंने किया है तो अब बात आती है आपकी क्योंकि हर लोग के पास केचुए की खाद नहीं होती है फिर गोबर की खाद नहीं होती है आभी मैं कुछ बिल्लियों का नजारा आपको दिखाती हूँ यह दबंग हुई है ये देखिए मैरा सीडलिंग तोड़ देगी वह इसके ले अब आदेखिए बodies scaling डाली है लेकिन ज़िक्राख बहुत लोकी जदा प्यार लगता इū जिस जगह पहों कहया है आप देख उनकी मस्ती चलती रहती है काफी टाइम तक तो इस तरह की से आप इसमें क्या क्या डाल सकते हैं यह मैं बताते हूं तो जिनके पास यह सारे चीज़े नहीं है तो वह अपना जो फ्रूट वगारे वेजिटेबल के सबजियों की छिलके होते हैं आप उसे सुखवा लेजिए और मिक्सी में ब्लेंड करके उसका एक पेस्ट बना लेजिए पाउडर और उसका इस्तमाल करिए और देखिए फिर क कि ग्रोथ रुख गई हाला कि कनेर बहुत ही रफ्ट अफ हार्डी प्लांट है पर कुछ नो कुछ इसमें डालते रहना चाहिए ऐसे नहीं कि एक बार डाल दिया तो बस तो फाइनली अब मैं स्टोन से इसको कवर कर दूंगी और पानी दे दूंगी और यह को बच्छेस च कि आ और यह को बार बार गई।